Doomsday hunter इस सीरीज के अंदर हमें स्टोरी बताई जाती है एक अर्थ की, जिसमें एक पोर्टल ओपन हो गया है। ह्यूमंस ने जब इस पोर्टल को देखा तब उन्हें लगने लगा ये एक गेम है। थोड़ा टाइम भी था, ऐसे ही और भी बहुत सारे पोर्टल्स ह्यूमन वर्ल्ड के अंदर दिखाई देने लगे, जिनके अंदर से हजारों संख्या में मॉन्स्टर्स ने ह्यूमन वर्ल्ड के ऊपर अटैक कर दिया और पूरे ह्यूमन वर्ल्ड को तहस नहस कर दिया। ह्यूमंस भी काफ़ी ताकतवर थे, उन्होंने किसी तरह से मॉन्स्टर्स में फाइट की और डीमन लॉर्ड को मार दिया। लेकिन इसके बावजूद भी मॉन्स्टर्स बहुत ज़्यादा थे, उन्होंने पूरे ह्यूमन वर्ल्ड को ख़त्म किया। लेकिन क्योंकि डीमन लॉर्ड मर चुका था, इसी वजह से एक लड़के शेन को रीइंकार्नेशन की पावर मिली। अब वो टाइम में पीछे आ चुका है, अपोकलिप्स आने में एक साल बाकी है। इसी टाइम में शेन को खुद को पावरफुल बनाना है और किसी तरह से मॉन्स्टर्स के इस अटैक को रोकना है। Hello my fans, welcome to manhwa prime. ये है Doomsday hunter का एक और नया episode. Now let's begin. Episode की स्टार्टिंग में देखते हैं शेन वापस से अपने ओरिजिनल वर्ल्ड यानी ह्यूमन वर्ल्ड के अंदर आ चुका है। शेन वहां पर आते ही थोड़ा सा परेशान हो जाता है। शेन सोचने लगता है अब मैं किस तरह से उस मिशन को कंप्लीट करूंगा। चलो एक अच्छी बात तो हुई, मैंने यहाँ पर आने से पहले cultivation वर्ल्ड के अंदर जितने मॉन्स्टर्स के क्रॉप्स मिल सकते थे उन्हें कलेक्ट कर लिया था, जिसकी मदद से चार क्रॉप्स मेरे पास में हो चुके हैं, केवल एक ढूंढना बचा है। और अब जब मैं इस वर्ल्ड के अंदर वापस आ चुका हूँ तब उस एक को ढूंढना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। और इस बार मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता है जैसे पिछली बार टाइम रुक गया था इस वर्ल्ड में आने से, वैसे इस बार होगा। जहाँ तक मुझे लगता है सिस्टम का टाइम चलता रहेगा, मेरे को केवल 48 घंटे ही मिलेंगे, यानी कि अभी मेरे पास में लगभग 24 घंटे का टाइम है। इसी टाइम के अंदर मुझे उस आखिरी मॉन्स्टर के क्रॉप्स को ढूंढना होगा। वैसे तो मुझे थोड़ा बहुत अंदाजा है मुझे वो पांचों मॉन्स्टर की क्रॉप्स कहाँ भी मिल सकते हैं। ह्यूमन वर्ल्ड के अंदर भी एक रिसर्च लेबोरेटरी है जो कि बहुत ज़्यादा शानदार है। वो पूरे समय स्पेस में नज़र रखते हैं, कई सारे शिप्स को स्पेस में भेजते हैं और स्पेस के अंदर जो भी मॉन्स्टर होते हैं उनसे फाइट भी करते हैं। मुझे इसकी पूरी उम्मीद है वो मॉन्स्टर में फाइट करते होंगे तो उन मॉन्स्टर्स को लेकर यहाँ पे भी आते होंगे। यानी कि अगर किसी तरह से मैं उस लेबोरेटरी के अंदर घुस जाऊँ तो मेरा काम हो सकता है, लेकिन इसमें भी एक दिक्कत है, मैं कैसे उस लेबोरेटरी के अंदर घुसूंगा? मुझे कोई ना कोई रास्ता तो निकालना ही होगा, क्योंकि उसके अलावा और कोई रास्ता मेरे पास में नहीं है। अगर टाइम खत्म हो गया तो मेरे को जो स्पिरिचुअल पावर मिलने वाली है वो नहीं मिलेगी। इसी तरह से शेन को सोच रहा होता है, तभी शेन को एक आइडिया आता है। शेन जोर से कहता है हाँ ये सही रहेगा, वो मेरी मदद कर सकता है, मुझे जल्दी से जाकर उससे बात करनी चाहिए। इसके बाद में शेन वहां से सीधे अपने होटल में जाता है। अब क्योंकि शेन जब इस वर्ल्ड से उस cultivation वर्ल्ड के अंदर गया था तब इस वर्ल्ड का टाइम काफी ज़्यादा स्लो हो गया था, इसलिए अभी वही रात चल रही है जिस रात को शेन इस वर्ल्ड से बाहर निकला था। फिर जैसा शेन सोचता है बिल्कुल वैसा ही होता है। जब शेन अपने रूम में पहुंचता है, शेन को वहां पर यो हाउ दिखाई देता है जो कि उस पूरी जगह की सफाई कर रहा है। शेन उससे पूछता है तुम अभी तक यहीं पर ही हो? यो हाउ शेन की तरफ देखता है और उसे चिल्लाए कहता है ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है, तुम्हारी वजह से मुझे अभी तक यहाँ पर रुकना पड़ा है। जब तुम यहाँ से गए थे उस अजीब से रोबोट के ऊपर बैठकर, तब तुमने यहाँ पर काफी ज़्यादा गंद मचा दी थी, उस सबको मुझे साफ करना पड़ा है। तुम जानते नहीं हो मेरे को यहाँ पे कितना टाइम हो गया है।
वैसे मेरे पास में तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर है। सू जोंग जो कि सू फैमिली के हेड है, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है। उन्हें पता चल चुका है उनकी पोती सुजन के ऊपर अटैक हुआ था। इसी वजह से जिस फैमिली ने ये अटैक करवाया था उस फैमिली के ऊपर वो जल्दी अटैक करने वाले हैं। मेरे अंकल और ली फैमिली दोनों की दोनों सू फैमिली का सपोर्ट कर रहे हैं। अब वो सू फैमिली का सपोर्ट कर रहे हैं, यानी इसका मतलब वो एक तरह से तुम्हारा भी सपोर्ट कर रहे हैं। सिचुएशन तुम्हारे फेवर में आ रही है। शेन कहता है अभी ये सब बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे को तुमसे एक बहुत ज़रूरी काम है। मुझे कॉस्मिक मॉन्स्टर के क्रॉप्स चाहिए, उनके कुछ बॉडी पार्ट्स। मुझे पता है ये बॉडी पार्ट्स मुझे कहाँ पे मिल सकते हैं, एक रिसर्च फैसिलिटी के अंदर। लेकिन दिक्कत यह है उस फैसिलिटी के अंदर मैं अपने आप नहीं घुस सकता। तुम और तुम्हारी फैमिली के सभी लोग काफ़ी ऊपर तक कॉन्टैक्ट्स को जानते हैं, बहुत बड़े-बड़े लोगों से तुम्हारी जान पहचान है। अगर तुम मेरी मदद, शेन ये कह रहा होता है तभी युहाओ शेन को रोकता है और उसे कहता है मैं तुम्हारी मदद कर तो दूंगा, लेकिन इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा। शेन कहता है मैं तुम्हें दो ऑफर्स दे सकता हूँ। पहला ऑफर, मैं अभी एक रिसर्च कर रहा हूँ, उस रिसर्च का जो भी रिजल्ट निकलेगा वो मैं तुम्हें दे दूंगा, यानी कि उस रिसर्च से जो भी प्रॉफिट होगा वो पूरा पूरा तुम्हारा होगा। इसके साथ ही अगर तुम कभी भी किसी से फाइट करते हो या फिर तुम्हें कभी भी मेरी जरूरत हो तब तुम मुझे मदद के लिए बुला सकते हो। और दूसरा ऑफर, मैं तुम्हारे साथ में तुम्हारी कंपनी के अंदर काम करूंगा, हम दोनों पार्टनर्स होंगे। जिसमें यह कहता है इतना काफ़ी है, तुम मेरे पार्टनर बनने के लिए तैयार हो, इसके बदले में मैं तुम्हारे लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। शेन कहता है तुम तो बहुत जल्दी मान गए। युहाओ कहता है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हूँ, मुझे पता है जब अच्छे ऑफर आए तो उन्हें जल्दी से सिलेक्ट कर लेना चाहिए। ये कहने के बाद में युहाओ वहाँ से बाहर की तरफ जाने लगता है और शेन से कहता है क्योंकि तुम मेरे पार्टनर हो और तुम्हें कुछ चाहिए तो वो मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, मैं पूरी कोशिश करूँगा उसे तुम्हारे पास में जल्दी से जल्दी लाने की। युहाओ ये सब बड़ी बड़ी बात कहते हुए एक दीवार के पास में जाता है और उसमें धीरे से नॉक करता है। युहाओ कैसा करते ही उस दीवार के अंदर एक एनर्जी की दरार पड़ जाती है। फिर युहाओ शेन के सामने और भी ज़्यादा डेंगे हाँकने लगता है। वो शेन से कहता है मैंने कई सालों से एक स्किल के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की है, इस स्किल की मदद से मैं कहीं से भी कुछ भी मंगा सकता हूँ। अब इसी स्किल की मदद से मैं तुम्हारा क्रॉप्स मंगाऊंगा। ये कहते हुए युहाओ उस दरार के अंदर अपना हाथ डाल देता है और आगे कहता है पिछली बार मैंने एक जिंदा मुर्गी को इससे पकड़ लिया था। ये कहते हुए युहाओ जब हाथ को वापस पीछे लेता है तब शेन देखता है युहाओ के हाथ में अभी भी एक मुर्गी है। शेन युहाओ से कहता है तुमने अभी मुर्गी क्यों निकाली है, मेरे को मॉन्स्टर के क्रॉप्स चाहिए। युहाओ जल्दी से उस मुर्गी को साइड में फेंकता है और वापस से उस दरार में हाथ डालता है और कहता है कभी कभी गलतियां हो जाती है, अब अगली बार सही चीज आएगी। शेन इस बार युहाओ को थोड़ा लाइटली ले रहा होता है। युहाओ शेन की तरफ देखता है और उसे कहता है तुम इस तरह से मुझे क्यों देख रहे हो, मैं बहुत ज़्यादा सीरियस हूँ, मैंने जो कहा है मैं वो लेके आऊँगा। शेन कहता है सामने की तरफ देखो, क्या तुम श्योर हो ये वही है? ये सुनकर युहाओ सामने की तरफ देखता है, सामने उसे एक बड़ी सी आग दिखाई देती है। युहाओ जैसे ही उस आग को देखता है वो बहुत ज़्यादा डर जाता है। वो अपने हाथ को पीछे लेता है और उसके सामने अपना सर झुकाने लगता है और उसे कहता है बॉस मुझे माफ़ कर दीजिए कि मैंने इस टाइम पर आपको डिस्टर्ब किया। शेन कहता है अब तुम नहीं कर पा रहे हो तो कोई बात नहीं, खुद के ऊपर ज़्यादा फोर्स लेने की जरूरत नहीं है, मेरा टाइम बहुत ज़्यादा कीमती है, तुम मेरे को सीधे सीधे मना भी कर सकते हो। युहाओ कहता है अब तो बात ईगो पे आ गई है, अब तो मैं करके रहूँगा। फिर युहाओ उस दरार के अंदर झांकता है और कहता है तुम कहाँ पर हो?
जल्दी से मेरे पास में आओ। फिर युहाओ धीरे से मियाओ कहता है और ये कहते हुए उस दरार के अंदर वापस से हाथ डाल देता है। इस टाइम पर शेन को कुछ सुनने नहीं आ होता है। शेन कहता है, तुमने मियाँ को कहा? युहाओ कहता है, तुम इस पर ध्यान मत दो, ये केवल मेरा एक तरीका है। तभी एकदम से युहाओ बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो कहता है, मुझे वो मिल गया। ये कहते हुए युहाओ अपना हाथ बाहर निकलता है। उसके हाथ में एक काले रंग की बिल्ली होती है। शेन कहता है, तुमने बिल्ली क्यों निकाली है? युहाओ कहता है, तुम बस देखते जाओ। ये कहते हुए युहाओ उस बिल्ली को एक कुर्सी पर रखता है और फिर से पूछता है, मुझे कॉस्मिक मॉन्स्टर की जानकारी चाहिए, प्लीज़ मेरी प्यारी बिल्ली मुझे बताओ कॉस्मिक मॉन्स्टर मुझे कहाँ मिल सकता है, उसके बॉडी पार्ट्स की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसी तरह से युहाओ बहुत ही प्यार से उस बिल्ली से बात करता है। वो बिल्ली म्याऊं म्याऊं में जवाब देती है। शेन कहता है, युहाओ ये तुम क्या कर रहे हो, इससे कुछ भी नहीं होने वाला है, तुम केवल मेरा टाइम वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो। युहाओ कहता है, नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मेरी ये बिल्ली बहुत ज़्यादा समझदार है, इसको पता है मैं इससे क्या कह रहा हूँ। ये मुझसे कह रही है अगर हमें इससे अपना काम कराना है तो इसको अंडे खिलाने होंगे। शेन कहता है, ठीक है ये भी कर लेते हैं। फिर शेन, युहाओ और बिल्ली एक दुकान पर जाते हैं। उन्होंने इस बिल्ली को काफ़ी सारे अंडे खिला दिए हैं। शेन कहता है, क्या अब हम शुरू कर सकते हैं? वो बिल्ली इधर उधर खेलने लगती है। युहाओ उस बिल्ली से बोलता है, बिल्ली क्या तुम्हारा खेलना हो गया है? प्लीज़ अब हम काम कर लें, मैंने तुमसे जो चीज़ ढूंढने के लिए कही है उसे जल्दी से ढूंढो। ये सुनकर वो बिल्ली से चिढ़ जाती है। वो दूसरी तरफ मुंह फेर कर अपना गुस्सा दिखाने लगती है, जैसे युहाओ से कह रही हो कि तुम्हें ज़्यादा जल्दी है तो तुम खुद कर लो, मैं नहीं करूँगी। युहाओ कहता है, नहीं नहीं ऐसा मत करो, मैं बस तुमसे पूछ रहा था, तुम्हें जितना टाइम लेना है उतना ले लो। तभी अचानक से उस बिल्ली को कुछ होता है। वो बिल्ली कूदते हुए इधर उधर भागते हुए जाने लगती है। शेन कहता है, अब इस बिल्ली को क्या हुआ, ये ऐसे भाग क्यों गई? युहाओ कहता है, जो तुम्हें चाहिए था शायद वो उसे मिल गया है, जल्दी से उसका पीछा करो। इसके बाद में शेन और युहाओ उस बिल्ली का पीछा करने लगते हैं। वो उसका पीछा करते हुए एक शानदार से होटल के पास पहुंचते हैं। युहाओ उस होटल को देख के शेन से कहता है, मुझे पूरा यकीन है इसी होटल के अंदर तुम्हें वो मॉन्स्टर मिल सकता है। मेरी बिल्ली मुझसे कभी भी झूठ नहीं बोलती, अगर उसने कहा है मुझे वो यहाँ पे मिलेगा तो यहीं पे ही होगा। शेन कहता है, तो भी क्या फ़ायदा, ये होटल बहुत ज़्यादा महंगा है, इस होटल के अंदर जाने के लिए भी हमें बहुत सारे पैसों की ज़रूरत है। पैसों का नाम सुनकर युहाओ के पसीने छूट जाते हैं। युहाओ उस बिल्ली से कहता है, क्या आसपास में कोई और जगह नहीं है, हम यहाँ पे नहीं जा सकते? वो बिल्ली फिर से मियाँ मियाँ करने लगती है और युहाओ से कहती है, मुझे पता है तुम दोनों की दोनों बिल्कुल डरपोक हो, तुम्हारे अंदर इसके अंदर जाने की हिम्मत ही नहीं है। इसके बाद वो दोबारा से मियाँ मियाँ कर रही है। वो अपनी लैंग्वेज में कहती है, ठीक है मैं तुम्हें कहीं और लेके चलती हूँ। युहाओ कहता है, ठीक है जल्दी चलो। इसके बाद में शेन और युहाओ वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं और यहीं पर इस सीरीज़ का ये एपिसोड खत्म होता है। Now thank you for watching.